Hello everyone, welcome back to my channel nivikirasoi। So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और delicious veg paneer tacos. Paneer tacos आप मॉर्निंग या इवनिंग ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी बनाकर रख सकते हैं, क्योंकि इन्हें बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और क्योंकि हमने इसमें पनीर और सब्जियों का इस्तेमाल किया है तो ये हेल्दी भी है। ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो veg paneer tacos बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए आधा कप मैदा मैंने यहाँ पर ले लिया है। इसके साथ ही एक कप गेहूं का आटा हम लेंगे। आप चाहें तो आधा गेहूं का आटा या फिर आधा मैदा भी ले सकते हैं। टू टेबल स्पून आप इसमें ऑयल डाल दीजिए। इसके बाद बहुत थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। पहले सभी इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। ध्यान रखिए डो को बहुत ज़्यादा टाइट भी मत कीजिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी मत रखिए। सेमी सॉफ्ट डो बनाकर यहाँ पर आपको तैयार करना है और बहुत थोड़ा थोड़ा सा पानी डालना है। पानी भी थोड़ा थोड़ा ही डालिए, एक साथ बहुत सारा पानी आपको नहीं डालना है। इतने में हम छः tacos बनाकर तैयार करेंगे, यानी कि कट करने के बाद वो बारह हो जाएंगे। आप कितने लोगों के लिए और कितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप आटे की क्वांटिटी यहाँ पर ले लीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरह से दो तीन चम्मच दो तीन चम्मच पानी मैं डालती जाऊँगी और बहुत ही बढ़िया सा डो बनाकर तैयार कर लूँगी। डो हमने बनाकर तैयार कर लिया है। यहाँ पर एक चम्मच तेल आप ऊपर से डाल दीजिए और फिर से डो को टाइट हाथों से मसल लीजिए और मसलने के बाद डो को हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो इसे ढककर रेस्ट पर छोड़ दीजिए, तब तक हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए एक पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। टू टेबल स्पून ऑयल हम इसमें डालेंगे। ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा तेल आपको नहीं डालना है। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म होने लगता है हम इसमें सबसे पहले डालेंगे प्याज। दो से तीन मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने चॉप्ड करके इसमें ऐड कर दिया है। तो प्याज को हमें दो मिनट के लिए सौते कर लेना है। आप चाहें तो ढक भी सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए बीच बीच में अच्छे से स्टेयर करते रहिए। करीब दो मिनट के लिए प्याज को हमने मीडियम हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं शिमला मिर्च। तो यहाँ पर एक शिमला मिर्च को मैंने चॉप्ड करके इसमें ऐड कर दिया है। तो फिर से हम शिमला मिर्च के साथ एक से दो मिनट के लिए शिमला मिर्च और प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो ढक भी सकते हैं, लेकिन बीच बीच में अच्छे से स्टेयर करते रहिए। प्याज और शिमला मिर्च को भी हमने दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटर। तो यहाँ पर एक टमाटर को मैंने रफली चॉप्ड करके इसमें ऐड कर दिया है। इसके साथ ही बहुत थोड़ा सा नमक हम डाल रहे हैं। ध्यान रखिए नमक बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है, क्योंकि हम इसमें अभी सॉसेस भी डालने वाले हैं और सॉस में ऑलरेडी नमक होता है।
थोड़ा सा नमक डालने के बाद हम यहाँ पर इसे ढककर अच्छे से पका लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए फिर से हम टमाटर को सॉफ्ट होने तक इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो टमाटर को भी हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। 200 ग्राम पनीर को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो पनीर को ग्रेट करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच के करीब इसमें ऑरिगेनो मैंने ऐड कर दिया है। एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ग्रीन चिली सॉस। इसके साथ ही एक चम्मच ऐड कर रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चाहें तो रेड चिली सॉस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच मैंने इसमें टमाटो सॉस ऐड कर दिया है और सभी इंग्रेडिएंट्स को हमें बहुत अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद हम ढक कर इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए पनीर के साथ सभी इंग्रेडिएंट्स को मैंने अच्छे से कुक कर लिया है। paneer tacos के लिए हमारी ये पनीर वाली स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम को बंद करके अभी के लिए इसे साइड में रख दीजिए। डो को रेस्ट पर रखे हुए करीब पंद्रह मिनट हो गए हैं तो आप एक बार फिर से टाइट हाथों से इसे अच्छे से मसल लीजिए और मसलने के बाद यहाँ पर डो को हम पाँच पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। नाइफ़ की मदद से इसे पाँच या छः पीसेस में डिवाइड कर लीजिए और सभी की लोइयाँ बनाकर तैयार कर लीजिए। सभी लोइयाँ मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं तो अब हम शीट्स बनाकर तैयार करेंगे। एक लोई मैंने ले ली है, ऊपर से सूखा मैदा लगा लिया है थोड़ा सा और इसे रोल करना शुरू कर दीजिए। रोटी के साइज़ का हमें इसे रोल करना है, ध्यान रखिए इसे आपको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, पतला ही रखना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक शीट मैंने बनाकर तैयार कर ली है तो इसी तरह से बाकी सारी भी आप रोल करके तैयार कर लीजिए। तवे को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है और तवा अच्छे से गर्म हो गया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखा है और एक शीट को हम इसके ऊपर डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें इसे अलट पलट करके सेकना है, ध्यान रखना है। बहुत ज़्यादा हम इसे नहीं सेकेंगे, जैसे ही इसमें ब्राउन स्पॉट्स आने लगेंगे हम उतना ही इसे सेकेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसे मैं पलट दूँगी इस तरह से और पलटने के बाद दूसरी साइड से भी मैं इसे सेंक लूँगी। गैस की फ्लेम को आप मीडियम रखिए और कपड़े की मदद से इस तरह से घुमा घुमा कर आप इसे सेंक लीजिए। और आप देख रहे हैं बढ़िया से ब्राउन स्पॉट्स इसके ऊपर आने लगे हैं तो दोनों साइड से अलट पलट करके मैं इसे तवे पर अच्छे से सेंक लूँगी। और इसी तरह से बाकी सारी शीट्स भी आपको पहले से ही बनाकर तैयार कर लेनी है। तो एक शीट को हमने अच्छे से सेंक लिया है तवे पर, इसे आप तवे पर से निकाल लीजिए। paneer tacos बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक शीट ले ली है, जिसके ऊपर हम मेयोनीज़ और टमाटो केचप लगा देंगे। टमाटो केचप और मेयोनीज़ को चम्मच से आपको बहुत अच्छे से स्प्रेड कर देना है पूरे में। उसके बाद पनीर वाली स्टफिंग हम इसके ऊपर रख देंगे। टमाटो केचप और मेयोनीज़ की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं अगर आपको पसंद है तो।
एक साइड इस तरह से मैंने पनीर की स्टफिंग लगा दी है। पनीर की स्टफिंग भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चीज़ स्लाइस को मैंने इस तरह से लगा दिया है। अगर आपके पास चीज़ स्लाइस है तो आप ज़रूर लगाइए, इससे और भी बढ़िया टेस्ट आने वाला है। और अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तवे को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है और इसके ऊपर डाल दिया है बटर। तो paneer tacos को हम बटर में फ्राई करने वाले हैं। आप चाहें तो तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। बटर को मैंने पूरे तवे पर अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। उसके बाद पनीर टाको को हम इसके ऊपर रख देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखिए और मीडियम फ्लेम पर इसे आपको अच्छे से सेंक लेना है। तो पहले करीब दो से तीन मिनट के लिए हम इसे एक साइड से अच्छे से सेंक लेंगे तवे पर और उसके बाद हम इसे पलट देंगे। तो करीब तीन मिनट हो चुके हैं, हम इसे पलट देते हैं और पलटने के बाद फिर से हम दूसरी साइड से इसे अच्छे से सेकेंगे। अगर आपको लग रहा है कि पहले साइड से ये अच्छे से नहीं सिका है तो आप फिर से अलट पलट करके इसे अच्छे से सेंक सकते हैं। पनीर टाको को मैंने साइड से नीचे से तीनों साइड से अच्छे से सेंक लिया है तवे पर और एक पनीर टाको हमारा ये बनकर तैयार हो चुका है। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। यकीन मानिए, आप एक बार इस तरह से बनाकर देखिए, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। गर्मा गर्म पनीर टाको अब आप सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, मैं एक पीस आपको कट करके यहाँ पर दिखा रही हूँ। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा tasty, delicious, healthy paneer tacos हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह से बाकी सारे paneer tacos भी आपको बनाकर तैयार कर लेने हैं और ये देख सकते हैं आप गर्मा गर्म पनीर टाको सर्व कर दीजिए। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे अमेजिंग recipes के वीडियोस देखने के लिए। जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।